ये लो कुकु बेटा, अपना लंच बॉक्स मम्मा, आज मेरे लंच बॉक्स में क्या रखा है? आज मैंने अपने बेटे की पसंद का फोचन रखा है लंच बॉक्स में पराठा और साथ आम का अचार जब भूक लगे, तो खा ले ना मेरे बेटे ममा, मेरा दोस्त मिठ्धो भी क्या मेरे साथ खाले? क्यूं नहीं पेटा अपने दोस्तों के साथ मिलकर खाले ना मैंने तो प्राथे रखे हैं ऐसे कोकु अपना लांच बाक्स अपने स्कूल बैग में रखता है और बैग उठाकर अपने स्कूल चला जाता है ममा मुझे स्कूल से देर हो रही है मेरा बैग कहा है जगू केई बार कहा है चुप करके स्कूल चले जाया करो और मुझे तंग ना किया करो सारी नीद खराब कर दी मेरी मिल गया ममा मेरा बैग तो मिल गया आज छोटे तोटे का लंच बाक्स ना चुराना आज किसी और का चुरा लेना ममा मुझे पता है मैं सब पक्षियों के लंच बाक्स बारी बारी ही चुराता हूँ और आज चिडिया के बेटे कुकु की बारी है अगर कोई भड़िया चीज हुई लंच बाक्स में तो अपने मम्मा के लिए भी लेते आना फिर जगु कवा अपना बैग उठाता है और स्कूल चला जाता है अगर खुले अलाके में भोचन को जाते हुए तेज हवा और बारिश शुरू हो जाए तो वहीं बैठ जाना है और हाँ याद रखना किसी सूखे पेड़ के नीचे नहीं बैठना क्यूंके सूखे पेड़ की ढाल तोट सकती है जग्गू उठो उठो तुम सो रहे हो रात सोए नहीं क्या नहीं नहीं टीचर मैं तो जाग रहा हूँ तो फिर बताओ मैंने आज का क्या सबक दिया है टीचर यही के बारिश में सूखे पेड़ के नीचे बैठने से हम सरक्षत रहेंगे जग्गू कवे का यह जवाब सुनकर पूरी कलास हंसने लग जाती है कूकू आप बताओ तीचर तेज बारिश में हमें सूखे पेड़ के नीचे नहीं बैठना चाहिए क्योंके सूखे पेड़ की डाल तोट भी सकती है शाबाश ऐसे याद रखा करो चलो अब अपना अपना लँच कर लो फिर सब स्टूडेंट्स अपना अपना लँच शुरू करते है जग्गू आज आप भी हमारे साथ ही लँच कर लो मेरी ममा ने पराठे दिये हैं मुझे आज खाओ खाओ तुम अपने पराठे खाओ मैं तो नदी से पानी पीने जा रहा हूँ ऐसे जगू वहां से चला जाता है कूकू जैसे ही अपना लंच बाक्स खोलता है उसका लंच बाक्स तो खाली था क्योंके उसका लंच बाक्स तो जगू कवे ने सुबहा ही चुरा लिया था कूकू कहां है पराठे? मिठू मेरे पराठे किसी ने चुरा लिये है कुल मेरे साथ भी यही हुआ था और मेरी खिचडी भी किसी ने चुरा ली थी जो मेरी मम्मा ने मेरे लंच बाक्स में रखी थी मम्मा ने बड़े शोक से मेरे लिए पराठे बनाए थे आप आज मेरे साथ लंच कर लें, मेरे पास चावल हैं, हम सब थोड़े थोड़े चावल खा लेते हैं वाह वाह, मज़ा आ जाएगा आज तो पराठे और वो भी अचार के साथ मैं एक पराठा खा लेता हूँ और दूसरा ममा के लिए ले जाओंगा ममा पराठा देख खुश हो जाएगी ऐसे जगू कवा वो पराठे जो उसने कुकु के लंच बॉक्स से चोरी किये थे खाता है टीचर आज फिर मेरा लंच किसी ने चोरी कर लिया टीचर अगर चोड को ना पकड़ा गया तो ऐसे हमेशा लंच चोरी होता रहेगा अब तो मुझे कुछ ना कुछ करना ही होगा टीचर टीचर मेरी ममा ने मुझे उबला हुआ अंडा दिया था वो भी किसी ने चोरी कर लिया है अब चुटी जाओ कल देखेंगे ममा आज मेरा लंच किसी गंदे पकशी ने चोरी कर लिया और मुझे भूग के ही रहना पड़ा बेटा तुम भी तो अपनी चीजों का दिहान नहीं रखते ममा मैं सुभा बैग रखकर खेलने गया था जब ब्रेक टाइम में लंच बॉक्स निकाला तो वो खाली था अच्छा चलो अब चल्दी से ये हलवा खालो मैंने अभी अभी आपके लिए बना कर रखा है और टीचर को बताया था ना लंच चोरी होने का ममा मैंने भी बताया और दूसरे पक्षियों ने भी तो फिर टीचर जरूर कोई उपाई निकाल लेगा जगू तुमने खा लिया था पराठा हाँ ममा दो पराठे थे एक मैंने खा लिया और एक आपके लिए रख लिया ये चिडिया कैजे स्वादिष्ट स्वादिष्ट भाजन अपने बेटे के लंच बॉक्स में रखती है जगू मुझे तो मज़ा ही आगया पराठा खाने का ममा ममा कल बलबले की बारी है कल मैं फिर कुछ लाँगा आपके लिए तोटा टीचर भी कलास के बाद चील को बुलाता है और कलास रोम में दो सीसी टीवी कैमरे लगवा देता है तोटे टीचर अब जो भी चोर होगा पकड़ा जाएगा सी सी टी वी कैमरा सब बताएगा कि चौर कौन है और फिर हर रोज की तरहा जब सब स्टूडेंट्स अपने अपने बैग कलास में रहकर प्ले ग्राउंड में खेलने जाते हैं तो जगू कववा अपना काम शुरू करता है वो जलती से बुलबले के बैग से लंच बाक्स निकाल लेता है जिसमें तीन लड़ू थे जगू वो तीनों लड़ू अपने बैग में डाल लेता है और वहां से बाहर चला जाता है ब्रेक टाइम में जब बुलबला अपना लंच बॉक्स खोलता है तो वो जोड़ जोड़ से रोने लग जाता है मेरे लड़ू, मेरे लड़ू फिर आज किसी ने चुरा लिए है चलो बुलबले, टीचर को बताए ममा ने कहा था टीचर को बताया करो टीचर, टीचर, आज फिर बुलबले के लंच बॉक्स में से किसी ने लड़ू चुरा लिए है तो फिर आज वो पकड़ा भी जाएगा क्योंकि आज मैंने कलास रूम में सीसी टीवी कैमरा लगवा रखा है ये सुनकर जगू तो ड़ जाता है टीचर, टीचर, मेरे पेट में दर्द है मुझे छुटी दे दें थोड़ी देर रुको, फिर चने जाना और फिर तोटा टीचर दिवार पर लगी एल एडी आन करता है जिसमें साफ देखा जा सकता था कैसे जगू कवा बुलबले के बैग में से लड़ू निकाल रहा है और खुश हो रहा है ये सब देख तो जगू कवा बहुत शिर्मिनता होता है और फिर जगू अपने दोस्तों से आएंदा उनका लंच ना चुराने का वादा करता है और अपने टीचर से भी सोरी करता है चिडिया के दो बच्चे थे उन्होंने अभी निया निया ही उन्ना सीखा था इसलिए उन्हें उन्ने का बहुत शोक था बड़े और चोटी मैं जा रही हूं भोजन लेने और आप खौंसले में छुपकर बैठ जाओ और मेरे पीछे से उन्हें की कोशिश ना करना ममा ममा जब आप भोजन लेने जाती हैं तो बड़ा भाई इस पेड़ से दूसरे पर पार पार जाता है और मेरे रोकने पर भी नहीं रुकता जूट ममा जूट ये तो खुद ऐसा करती है और नाम मेरा लगा रही है तुम दोनों में से किसी ने भी खौशले से बाहर नहीं निकलना जो बाहर निकलेगा उसे में बुलबुल दीदी से बड़े वाला टीका लगवाऊंगी ऐसा कहते हुए ममा जड़िया भोजन की खोज में चली जाती है गुडिया तुम हमेशा मेरी शकाइते लगाती हो ममा से तो फिर तुम क्यों खोशले से बाहर जाते हो जब ममा भोजन लेने जाती है वो तो मैं आज भी जाओंगा और अगर तुमने ममा को बताया तो मैं भी मम्मा को छूट से बना कर तुम्हारी इतनी शिकायतें लगाऊंगा कि पटाई हो जाएगी तुम्हारी मुझे क्या जाओ अकर मम्मा आगई तो बड़े वाला टीका भी तो तुम्हें ही लगेगा और फिर मैं तालियां बजाऊंगी बड़ा भाई अपनी मम्मा की बात की परवाग ये बिना अपने घोंसले से निकलता है क्यों न आज थोड़ा दूर जाओं और देखों के चंगल कैसा है वो ऐसा सोचते हुए थोड़ा दूर निकल जाता है थोड़ी दोर उसे कवे का बेटा जगू कवा उड़ते देखता है अरे ये बड़ा तो आज बड़ा तीची से उड़ रहा है चलो आज इसे थोड़ा तंग करता हूं ऐसा सोचते हुए वो छोटा जगू कवा भी बड़े के पीछे उड़ता है बड़े रुको, मेरी बात सुनो क्या हुआ कवे, आपने मुझे क्यों रोक लिया मेरे साथ चलो, मैं पहाड की तरफ जा रहा हूँ वहाँ एक बहुत सवादिश्ट फल है मैं तो रोज खाने जाता हूँ, आजाओ अगर खाना है तो मुझे मीठे फल बहुत पसंद है, क्या वो फल मीठा है मीठा, बहुत मीठा है वो फल मेरी ममा के घर आने से पहले पहले हम लोट कर आ जाएंगे क्या हम यूंगे और यूं आए ऐसे जगू बड़े को साथ लेकर पहाडों की तरफ चला जाता है ये बड़ा भाई आज तो कुछ ज्यादा ही दूर चला गया है और ममा भी आने ही वाली होंगी ना जाने बड़ा ममा का कहना क्यों नहीं मानता जगू भी बड़े को लेकर पहाडों पर पहुंच जाता है जगू बहुत शेतान कववा था और वो बड़े के साथ एक शरारत करने वाला था जगू कहां है वो फल वो सामने जो हरे रंग का फल है वो बहुत मीठा है चलो खाएं फिर जगू बड़े को एक कैक्टिक्स के पास ले जाता है ये फल तुम खालो और वो मैं खा लेता हूं ऐसा कहते हुए जगू दूसरे कैक्टिक्स के पास जाकर उसे खाने का नाटक करने लगता है खाओ खाओ बड़े ये बहुत मीठा है परन्तु मेरी ममा तो कभी ये फल घर नहीं ले कर आई मुझे क्या पता तुम्हारी ममा क्यों नहीं ले कर जाती अगर तुम्हें नहीं खाना तो ना खाओ तुम्हारे वाला भी मैं ही खा लूँगा नहीं नहीं मुझे भी खाना है और फिर बड़ा जैसे ही अपनी चौँच उस कैक्टिस पर मारता है दो बड़े कांटे उसकी चौँच में लग जाते है ये तो बहुत कड़वा है और मेरी चौँच भी खायल हो गई है मेरे बहुत दर्द हो रहा है उल्लू बनाया उल्लू बनाया बड़ा मज़ा आया अब ये कांटे तो तुम्हारी मम्मा ही निकालेगी और करेगी तुम्हारी खूब पटाई ऐसा कहते हुए जग्गू वहां से भाग जाता है ये कव्वा मुझे पागल बना रहा था मेरे बहुत दर्द हो रहा है और मम्मा को पता लगा तो वो भी मुझे मारेंगी गुडिया बेटा बड़ा कहा है ममा ममा जब आप गई तो बड़ा उसी समय निकल गया था और अब तक नहीं लोटा गुडिया बेटी आपने रोका नहीं भाई को मैंने रोका बहुत रोका पर रंतु वो मेरा कहना ही कम मानता है ऐसे ही बड़ा भी घर लोटाता है उसकी चौँच से खौन बह रहा था बड़े आप कहां के थे और आपकी चौँच से खौन कैसे निकल रहा है ममा मैं सोरी ममा मैं थोड़ा सा उनने के लिए गया था उस चोटे कवे ने मुझे एक फल खाने का कहा जिसे खाते ही मेरे मूँ में कांटे चुब गए है ममा मेरे बहुत दर्ध हो रहा है बड़े बेटा ये तो कैक्टस के कांटे है और अगर इन्हें बाहर ना निकाला तो इन्फेक्शन भड़ सकता है आप चले मेरे साथ हमें बुलबुल दी के पास जाना होगा ये सुनकर गुडिया हंसने लग जाती है ममा ममा बड़े को कवे ने उल्लू बना दिया और ममा अब बड़े के बड़े वाला टीका भी लगवाना ममा एक पार बस एक पार सोरी दे दे मैं फिर कभी घर से बाहिर नहीं जाओंगा ममा मेरे टीका ना लगवाना ये तो अब बुलबुल दी ही बताएंगी आप चले मेरे साथ और फिर ममा चिड़िया बड़े को साथ लेकर बुलबुल की तरफ जाती है ये कैक्टस के कांटे बहुत जहरीले होते है मैंने कांटे तो निकाल दिये है बुलबुल आंटी मेरे दर्द हो रहा है बुलबुल दी दर्द की दवा भी दे दें अब मुझे पेन किलर इंजेक्शन लगाना होगा टीका, नहीं ममा, प्लीज मेरे टीका ना लगवाना ममा, मैं फिर कभी ऐसा नहीं करूँगा और ममा, मेरा दर्द भी रुक गया है बुल बुल दी, रहने दें टीके का तो नाम ही सुनकर बड़े का दर्द रुक गया है अगर फिर कभी अपनी ममा को बताई भी ना कहीं के तो फिर वो सामने देख लो ये टीका मैंने तुम्हारे लिए रखा हुआ है फिर ममा चिडिया बड़े को साथ लेकर घर वापिस होती है और बड़ा भी सोच लेता है कि अभी वो बड़ा नहीं, छोटा ही है और वो हमेशा अपनी ममा का कहना माने का छोटे कवे ने उसे बड़ा सबक दिया था